StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, study iq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज बात करेंगे उस शख्स के बारे में जो एक वेल एजुकेटेड अवॉर्डेड सीए था, चार्टर अकाउंटेंट था, लेकिन कैसे उसका नाम सामने आता है देश को दहला देने वाले Mumbai बॉम्ब ब्लास्ट में, 1993 Mumbai बॉम्ब ब्लास्ट में। बात करेंगे उस ऑपरेशन की जिसमें इस शख्स को, इसके पूरे परिवार को, भारत की मोस्ट वांटेड फैमिली को पाकिस्तान और आईएसआई की नाक के नीचे से उन्हें बेवकूफ़ बनाकर हमारे भारत की इंटेलिजेंस एजेंसीज दुबई से भारत लाती है। वही ऑपरेशन जो, जो जब जब ख़त्म होता था तो ऐसा लगता था कि ये सक्सेसफुली पूरा हो जाएगा, लेकिन एंड में हर बार उसके सामने एक चैलेंज खड़ा हो जाता था। लेकिन फिर भी हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज इसको पूरी तरह सक्सेसफुली कंप्लीट किया और इन लोगों को भारत लेके आई। ये वही ऑपरेशन जिसको बाद में नाम दिया गया operation delhi darbaar. तो शुरू करते हैं, शुरुआत में चलते हैं। साल था 1992, दिसंबर का महीना था। बहुत लंबे समय से भारत में एक विवाद चल रहा था राम मंदिर बाबरी मस्जिद का। ये विवाद चला आ रहा था और इसी के तहत 6 दिसंबर 1992 को बाबरी मस्जिद को गिरा दिया जाता है अयोध्या में। अब यहाँ क्या होता है कि पूरे देश भर में दंगे होना शुरू हो गए। दंगे होते हैं और दंगे पहुंचते हैं Mumbai तक भी। Mumbai में जो दंगे हुए वो इतनी बड़ी मात्रा में हुए थे, इतना ज़्यादा वहाँ पे दंगे हुए थे, करीबन एक महीने तक वो दंगे चले थे, दिसंबर 92 से जनवरी 93 तक। तो इन दंगों में 1000 लोग करीबन मारे जाते हैं, लाखों की उस समय प्रॉपर्टी बर्बाद हो जाती है, लोगों के घर, दुकानें, दफ्तर जला दिए जाते हैं। ऐसा ही एक दफ्तर उस दंगे में जला था, बॉम्बे के तेज़ी से उभरते हुए गोल्ड स्मगलर टाइगर मेमन का। टाइगर मेमन का दफ्तर इसमें जलता है, इसके अंदर बदले की भावना आती है। और ये जो स्मगलर था टाइगर मेमन, ये अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के भी संपर्क में था। तो कई दफ़ा इसने जनवरी में जब, अ, इनकी बातचीत हुई तो इसने कई दफ़ा दाऊद को ये बताया भी था कि मैं इसका इंतकाम लूँगा, बदला लूँगा इस देश से, इस सरकार से। तो इसी के चलते अब जब भी इस तरह के दंगे हमारे देश में होते हैं, कम्युनल हेटरेट की स्थिति पैदा होती है, तो ये जो पाकिस्तान और आईएसआई है, ये लोग यहाँ पे आतंकवाद के बीज बोना भारत में शुरू कर देते हैं। तो इसी के चलते दुबई में एक मीटिंग बुलाई जाती है। आईएसआई ने मीटिंग बुलाई थी और उसमें अपना जो फ्रंटमैन थे इनके, जिन लोगों ने इसको पूरा ऑपरेट कर रहे थे, वो थे तौकीर जलियावाला और सैयद आरिफ, दो ऐसे किंग पिन स्मगलर दुबई के जिनको आईएसआई ने बेस्ड ही इसलिए किया था दुबई में क्योंकि वो India में अपना नेक्सस बना सकें स्मगलर्स के साथ में। तो अब होता क्या है कि ये लोग एक मीटिंग बुलाते हैं दुबई में और इस मीटिंग में बुलाया जाता है दाऊद इब्राहिम को, अनीस इब्राहिम को, मोहम्मद दोसा, ताहिर मर्चेंट। तो इन लोगों को भारत से बुलाया जाता है और इसमें यूरोप और दुबई के भी कई ऐसे मुस्लिम सरगना भी शामिल होते हैं। क्योंकि दाऊद की बात चली रही थी टाइगर मेमन से इसके बारे में कि उसको इंतकाम लेना है, बदला लेना है, तो वो इस मीटिंग में टाइगर मेमन को भी बुलाता है।
ये वो मीटिंग थी जिसमें इस मिशन को प्लान करने का बातचीत होनी थी। तो इस मिशन को नाम दिया जाता है तहरीक इंतकाम। और इस मीटिंग में कई ऐसे संगठन शामिल होते हैं, ग्रुप्स शामिल होते हैं जो भारत विरोधी थे, जैसे अफगान मुजाहिदीन, फिलिस्तीन मुक्ति संगठन और दुबई में बसे कई ऐसे पैसे वाले लोग जो बाबरी मस्जिद का बदला लेना चाहते थे। कई बार इन लोगों की मीटिंग होती है, कभी अबू धाबी में, कभी दुबई में, लंदन, कराची। तो आईएसआई का मेन प्लान ये था कि इंस्टेंट अटैक करना है, वो ज़्यादा समय लेना नहीं चाहते थे और उसमें इन्हें ऐसा एक आदमी चाहिए था जो Mumbai में बेस्ड हो, जो वहाँ पे रहता हो, काम करता हो। तो इसका फ्रंट मैन बनाया जाता है भारत में टाइगर मेमन को। और दाऊद इब्राहिम की मदद से महाराष्ट्र के रायगढ़ में एक पोर्ट है देगी, तो वहाँ से Mumbai करीबन आठ टन आरडीएक्स, हज़ारों कलाशनिकोव राइफल और असला फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे में Mumbai भेजा जाता है। अब यहाँ क्योंकि Mumbai की स्थिति ये चल रही थी कि मार्च का महीना आ चुका था और नए मुख्यमंत्री बने थे, सीएम बने थे 6 मार्च को शरद पवार, और दो महीने से क्योंकि Mumbai ये जो कम्युनल वायलेंस देख रही थी तो उसको स्थिति को बैलेंस करना था, तो Mumbai का पुलिस सेटअप भी चेंज किया जाता है। इसमें पहले पुलिस कमिश्नर थे एस के बापत, और उसके बाद में अब यहाँ पे एक तेज़ तरार पुलिस कमिश्नर को लाया जाता है उनकी जगह, अमरजीत सिंह सामरा। तो सामरा को पुलिस कमिश्नर बनाया जाता है और चीज़ें बैलेंस आ ही रही थी, लेकिन क्योंकि ये आईएसआई और टाइगर मेमन ये लोग कर चुके थे पूरी प्लानिंग एग्जीक्यूशन, तो 12 मार्च का दिन आता है, 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे Mumbai में इस दिन करीबन दोपहर के एक बज के अट्ठाईस मिनट पर, डेढ़ बजे पहला ब्लास्ट होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर, और उसके बाद तीन बज के चालीस मिनट तक करीबन ये जो दो घंटे दस मिनट का समय था, इसमें Mumbai में अलग-अलग जगह पे करीबन बारह ब्लास्ट होते हैं। इन ब्लास्ट में दो सौ सत्तावन लोग, 257 लोग मारे जाते हैं, करोड़ों की प्रॉपर्टी का नुकसान हो जाता है, 900 से ज़्यादा लोग घायल हो जाते हैं। Mumbai थम गया, देश दहल चुका था, अफरा तफरी की स्थिति बन चुकी थी। अब जब ये ब्लास्ट जिस दिन होते हैं 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे, Mumbai पुलिस इंस्टेंट एक्शन में आती है। किसी को नहीं पता था कि ब्लास्ट कर कौन रहा है, कौन इसके पीछे है। तो सामरा अपने ऑफिस में सारे ऑफिसर्स को, डीसीपीज को बुलाते हैं Mumbai के, और उनसे कहते हैं आप एक ऑपरेशन करिए और पहले एनालाइज भी करिए कि भाई ये कौन है, इसके पीछे क्या दिख रहा है। तो इसमें पता चलता है जब इसको एनालाइज किया जाता है कि मेनली टारगेट किया गया था इन ब्लास्ट में गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को, हिंदू पॉपुलेटेड एरियाज को जहाँ पे हिंदू ज़्यादा रहते हैं, और इरादा ये साफ समझ आ रहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये लोग मारना चाहते हैं, क्योंकि जो स्लॉट चुना गया था अटैक का एक बजे से तीन बजे तक का, ये कॉर्पोरेट कल्चर, कल्चर का जो लंच टाइम होता है, ब्रेक का टाइम, तो इस दौरान ये ब्लास्ट किए गए थे। तो ये इरादा साफ था। तो कम्युनल कलर इसका दिखने लगा इस अटैक का, और इसको बाबरी मस्जिद से जोड़ के भी देखा गया।
तो यही आईएसआई चाहता था। अब Mumbai पुलिस ने क्योंकि पता नहीं था किसने किए हैं, कौन इसके पीछे है, तो ऑपरेशंस चालू किए। जगह जगह टीम्स को भेजा गया जहाँ जहाँ ब्लास्ट हुए थे। तो ऐसे ही एक टीम पहुंचती है Mumbai के वर्ली में। वहाँ पुलिस की एक टीम को एक मारुति वैन मिलती है, उसका नंबर था M F C one nine seven two. इस मारुति वैन के शीशे जो थे वो काले थे, बाहर से अंदर का कुछ दिख नहीं रहा था, सस्पिशियस हालत में ये मिली थी। तो वहाँ जब अंदर इसको पहले बॉम्ब स्क्वाड को बुलाया जाता है, वो लोग देखते हैं कि इसमें कहीं बॉम्ब तो नहीं है। तो बॉम्ब तो नहीं था, लेकिन उसमें जब उसको खोला गया तो अंदर तमाम ग्रेनेड्स, A K fifty six, A K forty seven rifles मिलती हैं। अब इसका जो नंबर था उसको ट्रेस किया जाता है, M F C one nine seven two. तो नंबर ट्रेस करने पे पता चलता है कि ये गाड़ी रुबीना मेमन के नाम पे है। वहाँ से इसका एड्रेस भी मिलता है। एक टीम वहाँ पे पहुँचती है इस एड्रेस पे। उसी के बीच में Mumbai के दादर में, जहाँ दूसरी पुलिस की टीम ऑपरेशन अपना कर रही थी, वहाँ पे एक स्कूटर मिलता है अफरा तफरी में ऐसा पार्क किया हुआ सा। तो वहाँ पे जब ये स्कूटर मिलता है, इसका नंबर जो ट्रेस किया जाता है, तो यहाँ पुलिस को पता चलता है कि ये गाड़ी, ये जो ये जो स्कूटर है वो Yakub Memon के नाम पे है। अब मेमन मेमन दोनों सरनेम भी सेम, एड्रेस भी सेम। तो अब ये एड्रेस पे जा, जाती है दोनों टीमें। ये एड्रेस था Mumbai के माहिम पुलिस स्टेशन से एकदम लगे हुए, एक दीवार से सटी हुई एक बिल्डिंग, अल हुसैनी, अल हुसैनी बिल्डिंग का एड्रेस था। यहाँ पुलिस की टीम पहुंचती है, पूछताछ करती है कहाँ रहते हैं ये लोग। ऊपर इनके फ्लैट पे जाया जाता है तो वहाँ पे ताला लगा मिलता है पुलिस को। ताला तोड़ा जाता है, अंदर जैसी पुलिस जाती है तो वहाँ उसको अलग अलग कमरों में आरडीएक्स रखे मिलते हैं। अब ये बात साफ हो गई थी कि ये इस फैमिली का इस ब्लास्ट से कुछ लेना देना ज़रूर है। अब पुलिस ये बात बताती है अमरजीत सिंह सामरा को, कमिश्नर को, तो वो उस टाइम के जो ट्रैफिक के डेप्यूटी कमिश्नर थे राकेश मारिया, उनको सामरा ये पूरा केस इन्वेस्टिगेट करने के लिए देते हैं। अब सामरा की टीम भी वहाँ पहुँचती है, सीबीआई भी इसमें इन्वॉल्व हो चुकी थी उस समय तक। तो ये लोग जब वहाँ पहुँचते हैं, उस बिल्डिंग की पूरी छानबीन करते हैं, तो उस बिल्डिंग के कंपाउंड से, गैराज से करीबन 27 गत्ते के डब्बे मिलते हैं, कार्टून, जो कार्टून के डब्बे होते हैं वो मिलते हैं वहाँ से, और उन पे बड़ा बड़ा वाह नोबल लिखा हुआ था, वाह नोबल। बाकी जो उस पर चीज़ें लिखी थी वो स्याही से मिटाया गया था। इन डब्बों को लेबोरेटरी में भेजा जाता है और वहाँ से पता चलता है कि इस पे लिखा हुआ है जो स्याही से मिटाया गया था, पैक्सटाइल पैकेज लिमिटेड लाहौर, और उसके नीचे ही लिखा हुआ है नोबल प्राइवेट लिमिटेड इस्लामाबाद, जो वाह नोबल लिखा था उसके नीचे, वो भी मिटाया हुआ था। तो अब जब ये पाकिस्तान कनेक्शन लाहौर इस्लामाबाद का नाम सामने आता है तो Mumbai पुलिस क्या करती है कि कमिश्नर को बताती है ये चीज़ और सामरा सीधे रॉ से कोऑर्डिनेट करते हैं। वो सीधा रॉ को ये चीज़ बताते हैं कि देश के बाहर आ, पाकिस्तान का इसमें नाम सामने आ रहा है। रॉ की एक टीम वहाँ Mumbai पहुँचती है।
Mumbai में जब रॉ की टीम पहुंचती है, नोबल प्राइवेट लिमिटेड के बारे में पता करती है, अपने पाकिस्तान के एसेट्स को एक्टिव करती है, तो पता चलता है कि ये जो कंपनी है ये आरडीएक्स और बॉम्ब इक्विपमेंट्स बनाती है पाकिस्तान के इस्लामाबाद में, कैंटोनमेंट एरिया में। तो अब जब ये सब सामने आता है तो ये चीज़ साफ हो चुकी थी रॉ के सामने कि इस जो ये जो फैमिली है मेमन फैमिली, इसका कोई ना कोई लेना ज़रूर है, लेना देना पाकिस्तान के साथ में, आईएसआई के साथ में, क्योंकि अटैक जो हुए और अटैक से इनका बिल्कुल कोई ना कोई नाता ज़रूर है। तो इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाते हुए Mumbai पुलिस चार्जशीट फाइल करती है और ये पहली फैमिली थी जो यहाँ पे ये बारह लोग रहते थे इस पूरी बिल्डिंग में, इनकी फैमिली। उस पर पहली चार्जशीट जो फाइल होती है वो ये फैमिली थी इस पूरे ब्लास्ट में। पर अब ये फैमिली थी कौन, कौन लोग थे ये जो यहाँ रहते थे? तो ये घर रजिस्टर था अब्दुल रज़ाक मेमन के नाम पे, जामनगर गुजरात के रहने वाले, Mumbai के बायकला में उन्होंने आके अपनी एक कंपनी शुरू की थी। कंपनी का नाम था famous engineering and welding works. Mustafa Bazaar में उनकी एक कंपनी थी और ये कंपनी मशीन ऑयल बनाती थी और टाटा ऑयल मिल को सप्लाई करती थी। बहुत सिंपल सीधा इनका काम था। इनकी पत्नी थी हनीफा मेमन और छः बच्चे थे। इन छः बच्चों में से दो बच्चों की हम बात करने वाले हैं इनके, yakub memon और टाइगर मेमन। टाइगर मेमन एक कम पढ़ा लिखा, टेंथ तक उसने अपनी पढ़ाई की थी, उसके बाद पढ़ाई छोड़ दी, फिर बैंक में चपरासी बन गया, लेकिन वहाँ भी ज़्यादा दिन नौकरी नहीं की, उसकी बैंक मैनेजर से लड़ाई हो जाती है। उसके बाद वो कुछ ऐसे लोगों की संगत में पड़ा जो स्मगलिंग करते थे और उसके बाद वो गोल्ड की स्मगलिंग में उतर चुका था। इधर yakub memon, उससे जो दो साल छोटा उसका भाई था, वो एक वेल एजुकेटेड सीए था। बीकॉम में उसने अपनी डिग्री की थी, उसके बाद में अपनी एक कंपनी भी 1991 में शुरू की थी, लेकिन एक साल में ही वो अपनी कंपनी को उसको बंद करता है सीए की। और उसके बाद में क्योंकि वो देख रहा था कि उसका जो भाई है वो बहुत पैसा कमा रहा है स्मगलिंग में, तो ये उसके साथ काम करना शुरू कर देता है। तो ये मेमन फैमिली वहाँ पे रहती थी, लेकिन जिस दिन ब्लास्ट हुए उस दिन ये पुलिस को वहाँ मिलते नहीं, इनके घर पे ताला लगा हुआ था। तो आखिर ये लोग गए कहाँ? तो हुआ क्या था कि तीन दिन पहले ब्लास्ट के 9 मार्च 1993 को एक छोटे स्मगलर को, गोल्ड के स्मगलर को, गुल मोहम्मद नाम के, Mumbai पुलिस ने गिरफ्तार किया था। लेकिन ये जो स्मगलर था ये दो तीन बार उन मीटिंग्स में जो ये हुई थी दुबई में, उनमें शामिल हो चुका था टाइगर मेमन के साथ में। तो जब ये चीज़ आईएसआई को पता चलती है, जब इसको तीन दिन पहले अरेस्ट किया गया था कि इसको अरेस्ट Mumbai पुलिस ने कर लिया है, तो कहीं ये प्लान पूरा आउट ना हो जाए और जो मेन इसके यहाँ पे प्लान कर रहे हैं टाइगर मेमन, yakub memon, इस पूरे अटैक को, वो लोग गिरफ्तार ना हो जाए, उनको ये उनके बारे में बता ना दे। तो 10 मार्च की रात में ही आईएसआई पूरी मेमन फैमिली को टिकट करा के और Mumbai से दुबई बुला लेती है।
तो ये पहले ही दुबई पहुंच चुके थे। तो जिस दिन ब्लास्ट हुए उस दिन मेमन फैमिली दुबई में होती है और यहाँ पे Mumbai में ये ब्लास्ट कराते हैं। और इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुकी थी, चार्जशीट लग चुकी थी इनके ऊपर। बात न्यूज़ में आई कि मेमन फैमिली का नाम आ रहा है, इसमें एक इस तरह का परिवार है, माहिम में रहता है। तो न्यूज़ से, भारत की न्यूज़ को क्योंकि आईएसआई ट्रैक करता है हर बार, तो उनको वहाँ से पता चलता है कि भाई इनका, इनके बारे में भारत में पता चल चुका है कि ब्लास्ट में इनका नाम आ रहा है। तो अब इसके पाँच दिन बाद ब्लास्ट के करीब सत्रह मार्च को, पहले इनको दुबई में रखा हुआ था, लेकिन सत्रह मार्च को पाकिस्तान पीआईए की एक फ़्लाइट भेजता है। आईएसआई के उसमें ऑफिसर्स होते हैं, चार पांच कमांडोज होते हैं, और इस पूरी फैमिली को सत्रह मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को दुबई से पाकिस्तान लाया जाता है। और इस फ्लाइट में इस दौरान इनके पासपोर्ट जो थे वो ऑफिसर्स सारी फैमिली के ले लेते हैं, जो इंडियन पासपोर्ट थे इनके। अब मेमन्स को दुबई से पाकिस्तान लाया जाता है और जो तौकीर जलियावाला जो आईएसआई का फ्रंटमैन था इस पूरे अटैक का, उसके दुराजी कॉलोनी कराची में उसका एक बंगला है, वहां पे रखा जाता है इन लोगों को। इसी के आठ दिन बाद, आठ दिन तक ये लोग वहां रहते हैं। उसके बाद आठ दिन के बाद में पच्चीस मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को इन लोगों को तौकीर के ही दूसरे एक नए घर में शिफ्ट किया जाता है, जो कि गुलशन इकबाल कराची में था। 25 रूफी कॉटेज ब्लॉक, ब्लॉक था थर्टीन डी। तो यहाँ इनको रखा जाता है। तो 25 मार्च, मार्च को ये लोग यहाँ पहुंचे। इन्हें आईएसआई पूरी प्रोटेक्शन भी दे रही थी। इस बीच में क्या किया जाता है कि मेमन्स की अब पूरी जो आइडेंटिटीज थी India की, उन सबको इरेज किया जाता है, ख़त्म किया जाता है। और इस पूरी फैमिली को नए बर्थ सर्टिफिकेट, पासपोर्ट्स, नाम, स्कूल, जो स्कूल के सर्टिफिकेट होते हैं, कॉलेज सर्टिफिकेट, ये सब दिए जाते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दिए जाते हैं। पूरी आइडेंटिटी इनकी नई बना दी गई थी। इस दौरान अभी India में क्या चल रहा था कि India में क्योंकि 12 मार्च से ही रॉ, सीबीआई अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर चुके थे, तो रॉ ने एयरपोर्ट इमिग्रेशन अथॉरिटी से डिटेल्स निकलवाई कि ये लोग आखिर निकले कब हैं। तो पता चलता है कि 10 मार्च की रात में ये लोग यहाँ से निकले थे। अब वहाँ से इनके फोटोग्राफिक एविडेंस भी बनाए जाते हैं एयरपोर्ट पे जब ये लोग निकल रहे थे वहाँ से। अब मेमन्स को क्योंकि दुबई में रखा गया था, ये रॉ को पता था, तो रॉ ने अपने दुबई के एसेट्स को एक्टिव किया, लेकिन ये पता चलता है वहाँ पे कि भाई ये लोग तो यहाँ पे हैं ही नहीं। जो दुबई में एसेट थे रॉ के, उन लोगों ने वहाँ पे इमिग्रेशन अथॉरिटी में पता किया तो पता चला कि ये लोग यहाँ आए थे, लेकिन इस समय ये लोग यहाँ पे अब हैं नहीं, ये लोग निकल चुके हैं पाकिस्तान। पाकिस्तान का जब एंगल सामने आता है तो जो रॉ था वो एक नेटवर्क बनाती है कि पहले भारत, भारत से दुबई और दुबई से पाकिस्तान। ये बात सरकार को बताई जाती है कि पाकिस्तान का नाम सामने आ रहा है, ये पूरी फैमिली को वहाँ रखा गया है। तो पाकिस्तान के ऊपर इंटरनेशनली प्रेशर बनाया जाता है। करीबन 20 दिन इस दौरान ये लोग पाकिस्तान में रहते हैं। इन, अब जब इंटरनेशनल प्रेशर बनता है तो 15 अप्रैल, क्योंकि आ चुका था, 20 दिन ये लोग पाकिस्तान में थे, 15 अप्रैल 1993 को पाकिस्तान आईएसआई कमांडोज के साथ में इस पूरी फैमिली को पाकिस्तान से थाई एयरवेज की फ्लाइट में बैंकॉक भेज देता है। और बैंकॉक में पटाया रोड पर जो पटाया बीच रिजॉर्ट है वहाँ इनको रखा जाता है। एक तरह का वर्चुअल अरेस्ट, ये कहीं जा नहीं सकते, किसी से बातचीत नहीं कर सकते, फ़ोन वगैरह इनको दिए नहीं गए थे। तो इस तरह की पूरी चीज़ की जाती है कि पाकिस्तान से पाकिस्तान अपने इनको शिफ्ट कर देता है बैंकॉक में। इंटरनेशनल प्रेशर अगर आएगा तो पाकिस्तान का ये सोचना था कि हम बता देंगे कि भाई हमारे यहाँ तो आप पता कर लीजिए ये लोग हैं ही नहीं। तो अब इस बीच मेमन्स को क्या होता है कि इनको पछतावा होने लगता है। ये इनको नई आइडेंटिटी जो दी गई थी और जो इनके साथ चीज़ें वहाँ पे हो रही थी, कभी यहाँ कभी वहाँ इनको भगाया जा रहा है, तो ये इन्हें अच्छा नहीं लग रहा था। अब होता क्या है कि जब 12 दिन के बाद ये लोग 12 दिन तक बैंक बैंकॉक में रहते हैं, 12 दिन के बाद जब ये मामला थोड़ा सा कूल ऑफ होता है तो मेमन्स को पाकिस्तान वापस लाया जाता है और इस बार इनको रुकाया जाता है डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी में। पाकिस्तान का एक बहुत ही सेफ सिक्योर एरिया है, हाउसिंग अथॉरिटीज़, पूरा हाउसिंग कॉलोनी बनी हुई है, तो वहाँ इनको रखा जाता है। और पूरी इस समय तक इनको, क्योंकि आईएसआई प्रोटेक्शन दे ही रही थी, 28 अप्रैल को इनको लाया गया दोबारा से पाकिस्तान। तो अब इस बीच भारत में क्योंकि छानबीन जो सीबीआई और रॉ की चल रही थी, तो उसमें इनके घर से सीबीआई को कई सारे अकाउंट्स मिलते हैं, करीबन 4 एनआरआई अकाउंट मिलते हैं। और डेवलपमेंट कोऑपरेटिव बैंक डीसीबी का जो तेजारत इंटरनेशनल जो Yakub Memon की फर्म होती थी उसका एक अकाउंट मिलता है। और सारे अकाउंट्स में ये देखा गया कि कई ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा जो ट्रांजैक्शंस थे वो थे, कैश फ्लो बहुत ज़्यादा था कि पैसा आ रहा है और निकल रहा है। और ये भी इसमें पता चला कि जो ब्लास्ट हुए थे जब ये लोग निकले हैं 10 तारीख को, इसके पहले ये पूरा पैसा कैश में निकाल भी लिया गया है। तो ये सब सबूत यहाँ पे और स्ट्रॉन्ग इनके खिलाफ होते जा रहे थे। अब आईएसआई ने जब ये देखा, जब ये मामला आगे इस तरह से बढ़ता रहा और मई का मई 93 आ ही चुका था, तो मई में आईएसआई ने इनकी जो सिक्योरिटी थी, जो आईएसआई के लोग वहाँ पे तैनात रहते थे इनके आगे पीछे, उन्हें हटा लिया। करीबन एक साल ये लोग वहाँ पाकिस्तान में रहते हैं, कराची में। तो अब होता क्या है कि मेमन्स को इस बीच में करीबन एक साल में ये गिल्ट अपने अंदर आने लगा था, क्योंकि न्यूज़ में लगातार इनका नाम उछल रहा था और कई फैमिली मेम्बर्स को ये पता भी नहीं था कि ये दोनों जो भाई हैं ये इसमें इन्वॉल्व हैं, याकूब और टाइगर मेमन। तो इन लोगों ने डिसाइड किया कि भारत वापस जाया जाए और वहाँ पे जाके अपने गुनाह को कबूल किया जाए, अपने देश में चलते हैं, वहाँ पे देखते हैं क्या होता है। तो जब ये लोग ये बातचीत करते हैं तो वहाँ पे सब लोग एग्री इस पे हो जाते हैं, लेकिन जो टाइगर मेमन था वो कहता है कि नहीं, मैं वापस नहीं जाऊँगा, मैं तो पाकिस्तान में ही रहने वाला हूँ। तो घर वालों ने डिसाइड किया कि ठीक है, इसको अगर यहीं रहना है तो ये यहाँ रहे, हम लोग चलते हैं।
तो पाकिस्तान में जब ये लोग थे तो इन लोगों ने ये देखने के लिए कि कहीं आईएसआई अभी भी हमारे पीछे तो नहीं है, हमारा हम पे नज़र तो नहीं रखी जा रही, तो जून 1994 में जो दो भाई हैं, याकूब और टाइ, टाइगर मेमन के छोटे भाई सुलेमान और ईसा, ये दोनों दुबई जाके आते हैं। ये दुबई का एक चक्कर लगा के आते हैं दोनों। ये घर पे बताते हैं कि कोई दिक्कत नहीं हुई, ठीक था। और उसी के कुछ दिन बाद 20 जून उन्नीस सौ चौरानवे को yakub memon भी एक बार चेक करने के लिए पूरा खुद से दुबई जाके आता है। चार दिन ये दुबई में रुकता है, वहाँ पे आराम से घूमता है। उसके बाद में वापस जब ये आता है पाकिस्तान तो ये बताता है फैमिली को कि भाई कोई दिक्कत नहीं हुई आने जाने में भी, एयरपोर्ट पर किसी ने कोई इस तरह की नज़र नहीं रखी आईएसआई ने, दुबई में जहाँ रहा वहाँ पे इस तरह का कुछ नहीं पता चला, तो मतलब सेफ है, अब आप निकल सकते हैं यहाँ से। तो ये पूरी फैमिली पाकिस्तान से दुबई निकल जाती है। अब दुबई पहुँच के yakub memon अपने एक भाई को कोऑर्डिनेट करता है, कॉल करता है, जो कि India में रहता था, दिल्ली में। इसका नाम जो है वो यहाँ पे सिक्योरिटी इश्यूज़ की वजह से, रीजंस की वजह से आमिर बताया जा रहा है। तो ये अपने एक भाई को कॉल करता है आमिर को, और बताता है कि भाईजान इस तरह की चीज़ है कि हम लोग वापस आना देश में चाहते हैं, आप बताओ आपके वहाँ पे चल क्या रहा है, किस तरह की वहाँ पे चीज़ें हैं। तो वो बताता है, जब आमिर के पास में फ़ोन जाता है तो आमिर का, क्योंकि वो भी टेंशन में आ गया कि भाई मैं ना फंस जाऊँ, इन लोगों का मेरे पास फ़ोन आ रहा है, क्योंकि उसको यहाँ की स्थिति पता थी क्या चल रहा है। तो वो कहता है कि आपको यहाँ अगर आना है तो आप एक बार India तो अभी पहले आप मत आइए, आप मुझसे एक बार मिल लीजिए आके काठमांडू नेपाल। तो वो इसको नेपाल बुलाता है yakub memon को। और 21 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को yakub memon अपने जो नया पासपोर्ट इसको दिया गया था, उसमें इसका नाम था यूसुफ मोहम्मद अहमद, उस पासपोर्ट के साथ में काठमांडू पहुंचता है, त्रिभुवन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे काठमांडू के। ये यहाँ पहुंचता है, इसके बाद यहाँ से टैक्सी लेता है। इसका भाई जो था वो करनौली होटल में एक रुका हुआ था काठमांडू के, तो ये वहाँ पहुंचता है और करीबन तीन दिन ये लोग वहाँ पे रहते हैं काठमांडू में। पूरी प्लानिंग होती है, बातचीत होती है कि भाई किस तरह से India आया जाएगा, क्या है, फैमिली को कैसे लाना है। तो तीन दिन के बाद 24 जुलाई को, 24 जुलाई 1994 को ये वापस जा रहा था दुबई yakub memon. तो करीबन सवा नौ बजे की सुबह की बात है जब ये एयरपोर्ट जाता है, इमिग्रेशन अथॉरिटीज़ को अपनी चेकिंग करा रहा होता है और फॉर्मेलिटीज़ के दौरान नेपाल पुलिस को इस पर शक होता है जो वहाँ अधिकारी थे, क्योंकि इसके जो इसके पास एक ब्रीफ केस था उसमें कई सारे उनको स्कैन करते समय डॉक्यूमेंट्स दिखते हैं और करेंसी भी दिखती है। तो वो लोग जब ये देखते हैं, इसका ब्रीफकेस खुलवाते हैं, तो उसमें से तमाम सारे फैमिली के पासपोर्ट, इसके पासपोर्ट, इसकी आइडेंटिटी अलग अलग और यूएस और पाकिस्तान की करेंसी उसमें बड़ी मात्रा में। तो ये सब जो चीज़ें उसको दिखती हैं उनको, तो वो इसको अरेस्ट करते हैं वहाँ पे और इससे पूछताछ करते हैं। करीबन तीन दिन तक वो लोग इसको, इसके साथ पूछताछ करते हैं। तो उस समय ये एक्सेप्ट कर लेता है कि भाई मैं यहाँ पे आया हुआ था और मेरा, मैं चार्जशीट मेरे नाम पर है, मैं ये जो ब्लास्ट हुए हैं भारत में उनमें मुझे आरोपी बनाया गया है। तो इस तरह की चीज़ जब सामने आती है तीन दिन की पूछताछ में, तो नेपाल पुलिस जो सिक्योरिटी थी वो India में कांटेक्ट करती है सीबीआई को और भारत की सरकार को। तो 28 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को वहाँ पे पहुँचती है सीबीआई और उसके बाद वहाँ से इसको लेके आया जाता है। करीब कार से इसको लेके आया गया था इंडियन टेरिटरी में, उसके बाद वहाँ से इसको फ्लाइट से लाया जाता है दिल्ली। तो ये सब चीज़ें होती हैं। अब याकूब India की कस्टडी में आ चुका था, India ने उसको पकड़ लिया था, सीबीआई के पास वो था, रॉ के पास था। अब रॉ और सीबीआई की पूछताछ चालू होती है। तो इसके पास जो ब्रीफकेस था उसकी चेकिंग होती है। पाँच अगस्त का ये दिन था, रॉ के दफ्तर में इस ब्रीफकेस में से एक कैसेट मिलती है, एक मिनी टेप रिकॉर्डिंग कैसेट। और उसमें जब उसको सुना जाता है तो उसमें ये बातचीत थी इन तीन लोगों की, तौकीर जलियावाला, टाइगर मेमन और yakub memon. और ये बातचीत थी उस समय की जब इनको नया, नए आइडेंटिटी दी जा रही थी, नए पासपोर्ट दिए जा रहे थे। और बातचीत में ये सब भी था कि भाई किस तरह से वहाँ से पूरा एग्जीक्यूशन होगा, पाकिस्तान कैसे हेल्प करेगा, आगे क्या करना है, कैसे यहाँ पे रहना है, क्योंकि एक साल तक ये लोग पाकिस्तान में रहे भी थे। तो ये सब चीज़ें उसमें हो रही थी। तो इसमें इसी बातचीत के दौरान yakub memon ने जब तौकीर से पूछा कि ये जो आइडेंटिटीज़ दी जा रही हैं ये असली हैं या नकली हैं, तो तौकीर का कहना था कि ये जो पासपोर्ट दिए हैं ये पूरी तरह असली हैं, आप इस पर कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन जो आइडेंटिटी कार्ड आपको दिए गए हैं वो अभी उनमें थोड़ा डेट का इशू है, क्योंकि इन इस पूरी फैमिली को 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे के पहले के जो आईडी कार्ड हैं वो देने थे, लेकिन इनके पास जो अभी दिए गए थे वो 12 मार्च के बाद के थे। तो ये एक इशू था, तो इस पे इनकी चर्चा हो रही थी। और ये जो पूरी कैसेट थी ये आगे जाके इसकी जो ट्रायल चली है yakub memon की, उसमें बहुत बड़ा एक सबूत भी बना है, बहुत उसका अहम रोल रहा है इसमें। तो अब पूछताछ के दौरान 5 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को जब ये पूछताछ चल रही थी तो रॉ ने पूछा कि भाई आप यहाँ आए कैसे, क्यों आए जब आप आरोपी इसमें थे? तो इसने बताया कि मैं अपने एक भाई से मिलने आया था जो दिल्ली में रहता है, आमिर, तो मैं उससे मिलने आया हुआ हूँ और वो वहाँ पे काठमांडू मुझे मिला था। तो अब रॉ आमिर को बुलाती है, आमिर को बुलाया जाता है, उससे पूछताछ की जाती है, पूछा जाता है तो वो बताता है हाँ ये मेरे से मिलने आए थे, इनका इस, इस तरह का प्लान था कि यहाँ से वापस जाएंगे, फैमिली को इस तरह लेके आएंगे। तो अब फैमिली राज़ी आने के लिए ये पता चलता है रॉ को।
तो रॉ आमिर को बोलती है कि भाई हम yakub memon को तो नहीं छोड़ सकते अब, लेकिन आप अब जाओ दुबई, फैमिली आने के लिए राज़ी है तो उनको कन्विंस करके आप वहाँ से वापस लाओ और सेफली आपका पूरा आना जाना होगा, इसकी गारंटी हम लेते हैं, आपको पूरी रॉ से हेल्प मिलेगी। आमिर क्योंकि और क्यों इसके पास चारा नहीं था, उसको ये करना पड़ा। तो आमिर दुबई पहुंचता है और yakub memon ने जो उसको एड्रेस दिया था, दुबई के अल वसल में एक होटल में ये लोग रुके हुए थे पूरी फैमिली, वहाँ का इसको एड्रेस दे दिया जाता है। या अब आमिर जब दुबई पहुंचा तो वहाँ इसको इस एड्रेस पे अल वसल में ये लोग मिलते नहीं हैं, पूरी फैमिली वहाँ पे उसको मिली नहीं। उसने रॉ को बताया कि भाई यहाँ तो कोई भी नहीं है। तो रॉ ने कहा कि आप ढूंढते रहो, बाकी और जगह भी ढूंढो, पता करो कि ये लोग कहाँ हैं, कहाँ रह, कहाँ गए हैं यहाँ से। तो अब क्योंकि जब आमिर यहाँ पे आया दुबई और yakub memon को India ने पकड़ ही लिया था सीबीआई ने, रॉ ने, तो ये बात उस समय न्यूज़ में भी आ चुकी थी कि yakub memon India की गिरफ्त में है। न्यूज़ को क्योंकि आईएसआई ट्रैक करता ही था, तो उसको ये पता चलता है कि भाई अब ये हुआ कैसे, क्योंकि इन लोगों को हम लोगों ने पाकिस्तान में रखा हुआ था, वहाँ उन्होंने चेक किया तो ये पूरी फैमिली वहाँ पे नहीं थी, ये दुबई पहुँच गए और दुबई से ये उठ के India भी पहुँच गया, वहाँ पे पकड़ा गया। तो आईएसआई ने अपने फिर से एसेट्स को एक्टिव कर दिया। चीज़ें अब इस तरह की थी कि इमिग्रेशन अथॉरिटी से आईएसआई ने पता कराया कि भाई दुबई में कोई मेमन नाम का कोई दोबारा आया है या कुछ भी इस तरह की डिटेल्स इनकी निकाली, तो वहाँ पता चलता है कि आमिर मेमन ना, नाम का एक शख्स दुबई आया हुआ है याकूब की गिरफ्तारी के बाद। तो आईएसआई ने इसको ट्रैक करना शुरू कर दिया, इसका पीछा करना शुरू कर दिया। ये बात आमिर को भी पता चल गई थी क्योंकि जगह जगह जहाँ भी जाता था इसको सेम तरह के लोग अपने आसपास उस तरह के दिखते थे कि जो इसका पीछा कर रहे हैं। ये बात भी इसने रॉ को बताई, तो रॉ ने इसको बताया कि आप टेंशन मत लीजिए, वहाँ पे हमारा दुबई में एक एसेट है India का, करीबन 22 साल से वो वहाँ पे है शफ़ी, तो वो वो ड्राइवर है, वो आपको मिल जाएगा कहीं भी जहाँ पे आपको जाना होगा और आप उसके साथ में जाइए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का यूज़ मत करिएगा। तो इस तरह की चीज़ जब रॉ ने इसको बताई, इसने शफ़ी का नंबर लिया, तो ये जाता रहा, हर जगह ढूंढता रहा, लेकिन कहीं भी ये फैमिली जो थी वो इसको नहीं मिल रही थी। तो आमिर एक दिन 21 अगस्त की बात है, 21 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे, ये बहुत जगह ढूंढ चुका था, लेकिन फिर ये शफ़ी को लेके इसके दिमाग में एक आइडिया आता है कि भाई मेमन्स को जो है कबाब बहुत पसंद थे और दुबई में एक बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है जहाँ पे बिरयानी, कबाब ये सब चीज़ें बहुत अच्छी मिलती हैं। तो रेस्टोरेंट जो रेस्टोरेंट है उसका नाम था दिल्ली दरबार। तो ये वहाँ जाता है, वहाँ ये कई घंटे वेट करता है और इत्तेफाकन ये देखिए कि इक्कीस अगस्त की बात है, इक्कीस अगस्त को वहाँ पे सुलेमान और ईसा मेमन जो छोटे भाई थे वो दोनों वहाँ पे अपना एक पार्सल लेने के लिए आते हैं। वहाँ पे इनको देखता है, इनसे बातचीत करता है, बोलता है कि भैया आप लोग कहाँ थे, मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ आपको लेने के लिए। तो ये बताते हैं कि आपको क्या बताएं भाईजान, ये तो इस तरह की चीज़ हुई कि जिस दिन याकूब भाई यहाँ से निकले हैं, इसके बाद में क्योंकि जो याकूब की वाइफ थी रहीन, एक साल पहले ही इन लोगों की शादी हुई थी और ये प्रेग्नेंट थी। ये जब पाकिस्तान से निकले थे उस टाइम से ही ये डिलीवरी एक्सपेक्ट कर रही थी। तो उन्होंने बताया कि भाई ये यहाँ पे इनकी प्रेगनेंसी होती है जब Yakub Memon India गया उसके बाद, और उसके चलते हम लोग हॉस्पिटल के पास में इस जगह पे शिफ्ट हुए डेरा में, दुबई के डेरा में क्लैरिज होटल में अब ये लोग रह रहे थे। तो ये इस तरह की बातें बताते हैं। रहीन की बेटी हो चुकी थी, टाइगर मेमन, Yakub Memon को पता ही नहीं था कि उसकी बच्ची हो चुकी है, वो गिरफ्तार हो गया यहाँ पे। तो ये लोग पूरी फैमिली के पास पहुँचते हैं आमिर। अब आमिर वहाँ पे पूरी फैमिली से रात भर बात करता है, बताता है कि भाई इस इस तरह की चीज़ हुई है, याकूब को गिरफ्तार किया है, लेकिन रॉ का पूरा सपोर्ट है, आपको वापस सेफली ले जाया जाएगा यहाँ से। तो अब होता क्या है कि पूरी फैमिली रात भर डिस्कशन के बाद में तैयार होती है कि अगली सुबह चलो यहाँ से निकल निकला जाएगा। लेकिन रहीन इसमें एक चीज़ बताती है, रहीन कहती है कि आमिर भाईजान जो मेरा पासपोर्ट है वो मैंने एम्बेसी में दिया हुआ है अभी, क्योंकि मुझे उसमें ज़ुबैदा का जो उसकी बच्ची हुई थी उसका नाम ऐड कराना है। तो अब यहाँ एक ये मुश्किल सामने खड़ी होती है। आमिर ये बात बताता है रॉ को कि भाई वो जो पासपोर्ट है, एक तो सबके पास में पाकिस्तानी पासपोर्ट है पूरी फैमिली के, इंडियन पासपोर्ट इनके ख़त्म कर दिए गए, ले लिए गए, और जो वो पासपोर्ट है पाकिस्तान वाला इसका रहीन का, उस पर उसने वो एम्बेसी में दिया हुआ है क्योंकि उसको ज़ुबैदा का उसमें नाम ऐड कराना है अपनी बच्ची का। तो अब रॉ यहाँ पे भारत में कैबिनेट सेक्रेटरीट में बैठक करती है, कैबिनेट सेक्रेटरी से बात की जाती है, कई अधिकारियों से बात करते हैं बड़े। उस समय कैबिनेट सेक्रेटरी हुआ करते थे सुरेंद्र सिंह। तो एक मीटिंग की जाती है, उसमें फॉरेन सेक्रेटरी को भी बुलाया जाता है, फॉरेन चीफ को बुलाया जाता है। तो डिस्कशन हुआ कि भाई रहीन को कैसे वहाँ से निकाला जाए और इन लोगों को पूरी फैमिली को वहाँ से कैसे लाया जाए। तो रॉ के चीफ ने कहा कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का इसमें हमें हेल्प चाहिए, इसमें मदद लगेगी उनकी। फॉरेन सेक्रेटरी से कहा गया कि आप इतना करा दीजिए कि बस आमिर जब पासपोर्ट लेके वहाँ पे जाए एम्बेसी में, इंडियन एम्बेसी में, तो वहाँ उसके पासपोर्ट जो हैं इस पूरी फैमिली के उन पे वीज़ा लग जाए। तो जो भारत के उस समय फॉरेन सेक्रेटरी थे उन्होंने बताया कि भाई वहाँ पे हमारा एक आई एफ एस ऑफिसर है प्रभु दयाल, काउंसलेट जनरल दुबई में, वो वहाँ आपको मिलेंगे, तो इनको बताइए आमिर को कि वो वहाँ जाएं इंडियन एम्बेसी में दुबई में और वहाँ पे ये प्रभु दयाल के बारे में पूछें, वो मिलेंगे और उनको ये पूरा ये काम करवा देंगे। प्रभु दयाल को इस ऑपरेशन के बारे में बता दिया गया था कि भाई इस, इस तरह का एक ऑपरेशन है, आमिर आपके पास आएगा हमारे एसेट के साथ, एसेट के साथ में शफ़ी के। तो अब ये लोग वहाँ पे पहुँचते हैं, ये बताते हैं कि भाई हम यहाँ पे आ गए हैं। उसके बाद में जो प्रभु दयाल थे वो इनके पासपोर्ट लेते हैं और ये हैंडओवर उनको पासपोर्ट अपने करके वहाँ से वापस आ रहे होते हैं इंडियन एम्बेसी से। तो ये देखते हैं कि आमिर और शफ़ी की गाड़ी जो थी उसके पीछे दो गाड़ियाँ और आगे उसके राइट हैंड साइड में एक गाड़ी लगातार इनके पीछे चल रही है। शफ़ी ये समझ चुका था कि ये आईएसआई वाले हैं क्योंकि वो इनको लगातार आमिर को ट्रेस कर रहे थे।
तो अब ये आमिर यहाँ पे टेंशन में आ जाता है कि ये क्या हो रहा है, किस तरह की ये चीज़ है, क्योंकि आईएसआई का हमेशा से ये था कि जब भी कहीं इस तरह का मौका मिलेगा, क्योंकि वॉयलेंटली कुछ भी करा नहीं जा सकता दूसरी कंट्री की टेरिटरी में, तो जब भी मौका मिलेगा इनको नैप करके यहाँ से पाकिस्तान ले जाया जाएगा पूरी फैमिली को। तो वो लगातार उनकी ट्रेसिंग करती थी जो आईएसआई थी वो आमिर की। तो अब जब ये सब चीज़ होती है कि गाड़ियाँ साथ में चल रही हैं, आईएसआई पीछे ही है, तो शफ़ी क्या करता है, शफ़ी आमिर को बोलता है कि भाई आगे एक मॉल आने वाला है, आप वहाँ पे मैं गाड़ी पार्क करूँगा, मैं लगाऊंगा उसके सामने गाड़ी, आपको कुछ नहीं करना, आप सिर्फ एंटर करना उस मॉल के सामने गेट में, और जो सीधे आप चलते चले जाएंगे आपको पीछे एक एग्जिट गेट सामने दिखाई देगा, बस आप उससे एग्जिट होके वहाँ खड़े हो जाना। आमिर ने यही किया, शफ़ी ने जो बताया था। तो अब शफ़ी ने जैसी गाड़ी रोकी, आमिर अंदर गया। यहाँ पे जैसी गाड़ियाँ रुकती हैं तो आईएसआई की जो तीन गाड़ियाँ थी, वो लोग जो उसमें थे वो कंफ्यूज हो गए कि अब जाएं कहाँ, क्योंकि आमिर अंदर चला गया है और शफ़ी गाड़ी लेके आगे निकल गया। तो वो लोग गाड़ियाँ पार्क करके आमिर के पीछे मॉल के अंदर चले जाते हैं। जब तक वो लोग यहाँ जाते हैं मॉल के अंदर गाड़ियाँ पार्क करके, तब तक आमिर जो पीछे के गेट से बाहर निकला, शफ़ी अपनी गाड़ी पीछे गेट पे जाके लेके गया एग्जिट गेट पे, और वहाँ से उसको सीधा लेके होटल निकल आया। इस तरह का हमारा एसेट बहुत ही तेज़ तर्रार। तो अब ये सब चीज़ें होती हैं। अगले दिन आमिर के पास में कॉल पहुंचता है सिक्योर्ड कम्युनिकेशन से, उसको बताया जाता है कि भाई आपके जो पासपोर्ट है उन पर वीज़ा लगवा दिया है प्रभुदयाल ने, तो आप जाके वो पासपोर्ट वहाँ से इंडियन एम्बेसी से कलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ से रॉ जो है होती है वो सिक्योर्ड कम्युनिकेशन पे आमिर को पासपोर्ट के जो टिकट कराए थे रॉ ने, वो भी बताती है, टिकट के पीएनआर नंबर बताती है, कहती है कि आप एयर India के टिकट्स हैं, आप वहाँ पे दुबई में काउंटर पे एयर India के कॉल करिए और वहाँ से अपने टिकट्स ले लीजिए। तो ये जो चीज़ें हो रही थी इस दौरान आईएसआई को क्योंकि होटल की भी जानकारी थी, तो यहाँ से लाइन ब्रीच करती है आईएसआई, फ़ोन को, फ़ोन की जो कन्वर्सेशन थी उसको सुन लेती है। पीएनआर अब सुन चुकी है आईएसआई। तो होता क्या है कि आमिर जाता है उसके बाद में अपने जो पासपोर्ट लेके आता है प्रभुदयाल से, और वो जाके अपने रिसेप्शन पे क्लैरिज होटल के उनको जमा कराता है, क्योंकि उस समय एक इस तरह का सिस्टम हुआ करता है, अभी भी कई देशों में होता है कि जब आप अपना वीज़ा लगवा के पासपोर्ट पे लाते हैं, आपको निकलना होता है, तो आपको वो जो पासपोर्ट आपके जो हैं वीज़ा लगे हुए उनको रिसेप्शन पे जमा कराना होता है। तो आमिर पासपोर्ट अपने जमा कराता है। अब यहाँ से होता क्या है कि जब ये कॉल करता है एयर India के काउंटर पे अपने टिकट्स के लिए, पीएनआर बताता है, तो वहाँ से इसे पता चलता है कि भाई आपकी जो टिकट्स हैं आपकी पूरी फैमिली की, ये तो कैंसिल हो चुके हैं, आप लोगों ने ही कैंसिल कराए हैं। तो अब ये चीज़ क्योंकि आईएसआई ने कराई थी, उसने पीएनआर सुन लिया था लाइन ब्रीच करके।
ये चीज़ अब आमिर रॉ को बताता है। रॉ दुबई में अपने फिर से एसेट्स को एक्टिव करती है, बोलती है कि भाई पता तो लगाओ ये क्या सिस्टम क्या चल रहा है इन लोगों का, आईएसआई का क्या अगला मूवमेंट है। तो पता ये चलता है कि भाई दुबई एयरपोर्ट पे इमिग्रेशन अथॉरिटीज़ के साथ में, कुछ दुबई ऑफिशियल्स के साथ में आईएसआई के अधिकारी ये प्लान बना रहे हैं कि जब ये पूरी फैमिली दुबई एयरपोर्ट पे आएगी तो यहीं से इनको नैब कर। अब रॉ के एक अधिकारी को यहाँ भारत में जब ये पता चलता है तो वो एक आइडिया सोचते हैं कि भाई दुबई में इस तरह की हालत है एयरपोर्ट पे, तो क्या किया जाए। तो उनके दिमाग में आइडिया आता है कि शारजहाँ एक जगह है दुबई से करीबन 26 किलोमीटर दूर, वहाँ पे, वहाँ से एयर India की और भारत के लिए एयरलाइंस नई शुरू हुई थी। ये जो फ्लाइट थी जिसके टिकट कैंसिल हुए हैं दुबई से वो छः बजे थी और साढ़े आठ बजे शारजहाँ से एक फ़्लाइट थी इन लोगों के लिए जो India आने के लिए। तो ये रॉ इस बार पूरे टिकट्स बुक करके शारजहाँ से India के इस पूरी फैमिली के उनके पीएनआर कंफर्म करके और उन्हें अपने एसेट के थ्रू टिकट्स प्रॉपर बाकायदा उनके होटल में पहुंचा के ये उनको टिकट्स प्रोवाइड करती है। आमिर को टिकट्स दिए जाते हैं। अब आमिर फैमिली के साथ निकलने के लिए नीचे आता है। रिसेप्शन पे जब वो अपने पासपोर्ट मांगता है तो वहाँ उसको रिसेप्शनिस्ट मना कर देती है कि सर आपको पासपोर्ट हम लोग आप, आप लोगों को प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं क्योंकि दुबई गवर्नमेंट ने मना किया हुआ है। अब यहाँ पे ये एक और मुसीबत, दुबई ऑफिशियल्स का जो गवर्नमेंट के थे उनका आईएसआई के साथ भी कुछ लिंकअप्स थे। तो अब ये बात रॉ को फिर से बताई जाती है, रॉ फॉरेन सेक्रेटरी से बात करती है तो वो बताते हैं कि आप प्रभु दयाल को बात करिए। प्रभु दयाल से जब बात होती है तो उनको बताया जाता है कि भाई आप एक काम करिए, आप ये रिसेप्शन पे इन लोगों को रोक लिया गया है, आप प्रॉपर अपनी जो आपको यहाँ पे चीज़ें प्रोवाइड कराई हैं, आपको मर्सिडीज़ दी गई है, आपकी सिक्योरिटी है, आप पर्सनली एक बार चले जाइए रिसेप्शन पे क्लैरिज होटल के और वहाँ पे जाके उनसे पूछे कि आप क्यों नहीं जाने दे रहे हैं। तो प्रभु दयाल जब पहुँचते हैं अपनी पूरी सिक्योरिटी के साथ में अपनी ऑफिशियल मर्सिडीज़ में, भारत का जिस पे झंडा लगा हुआ है, तो वो रिसेप्शन पे पहुँचते हैं, वहाँ पे पूछते हैं कि आप क्यों हमारे जो भारत के लोग हैं, इंडियन नेशनल्स हैं, उनको जाने नहीं दे रहे। तो रिसेप्शनिस्ट की हालत ख़राब हो जाती है, वो कॉल करती है अपने मैनेजर को। और वहाँ पे जो क्लैरिज होटल के मैनेजर थे वो बताते हैं कि भाई इस समय आप इनको इनके पासपोर्ट दे दीजिए क्योंकि डिप्लोमेटिक इश्यूज़ कोई भी होटल नहीं चाहता कि उसके, उसकी रेपुटेशन ख़राब होती है उससे, तो इस तरह की चीज़ें उसके होटल में हो। तो उस समय वहाँ से इनको पासपोर्ट दिए जाते हैं प्रभुदयाल अपने साथ में, क्योंकि एक मिनी बस भी लाए थे। तो इस पूरी फैमिली को वो बस में बिठाते हैं, शारजाह ले जाते हैं छब्बीस किलोमीटर दूर। तो 25 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को ये पूरी फैमिली, मेमन फैमिली India आती है। एरो ब्रिज पे जब ये फ़्लाइट लैंड करती है तो वहाँ पे पुलिस ऑफिसर्स और अपने रॉ के ऑफिसर्स, सीबीआई के ऑफिसर्स पहुँचते हैं। इस पूरी फैमिली को कस्टडी में लिया जाता है। ये बात न्यूज़ में आ जाती है कि मेमन फैमिली अब India में है।
और दुबई में वहाँ पे जो आईएसआई के और दुबई के ऑफिशियल्स थे इमिग्रेशन अथॉरिटी के, वो वेट करते रह जाते हैं उनकी नाक के नीचे से उन्हें को, उन्हें बेवकूफ़ बनाकर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी इस पूरी फैमिली को भारत लाती हैं। और आप ये देखिए कि करीबन 21 तारीख को, 21 अगस्त की बात है, जब मेमन जो दो जो छोटे भाई थे वो मिले हैं आमिर को, और उसके बाद ये 25 अगस्त की बात है, ये 4 दिन के अंदर पूरा हमारी सरकार ने, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ये पूरा करके दिखाया कि किस तरह से उनको, इस पूरी फैमिली को यहाँ पे लाया गया चैलेंजेस के बाद। लेकिन अब आप ये बोल रहे हैं कि इसमें पूरी मेमन फैमिली आ गई, Yakub Memon पहले ही आ चुका था। रहीन जो थी उसका, जिसका पासपोर्ट एम्बेसी में जमा था, उसका क्या हुआ? तो प्रभुदयाल उसको अपने साथ में ले गए थे क्योंकि उस समय उसके, उसका जो पासपोर्ट था वो एम्बेसी में था। अब क्या किया जाए, तो उसको इंडियन एम्बेसी के क्वार्टर्स में वहां पे रुकाया गया था प्रॉपर सिक्योरिटी और सेफ्टी के साथ में। अब यहाँ पे रॉ के अधिकारी बात करते हैं कि भैया रहीन को कैसे लाना है, तो फिर से प्रभुदयाल को कॉल किया जाता है। प्रभुदयाल को कॉल करके ये बोला जाता है कि भाई रहीन आपके पास में वहीं पे है, लेकिन अब आप बस इतनी और हेल्प करिए कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करा दीजिए इंडियन एम्बेसी में, जिसमें रहीन ये बोल दे कि मैं इन चार्जेस में यहाँ पे नामजद हूँ, मेरी फैमिली India में है, पाकिस्तान ने हम लोगों के जो पासपोर्ट हैं वो रख, रखे हुए हैं मेरे, और मुझे इमरजेंसी पासपोर्ट इशू कराया जाए India गवर्नमेंट की तरफ से, जिससे मैं अपनी फैमिली के पास जा सकूँ, वहाँ पे चार्जेस जो मेरे पे हैं वो फेस कर सकूँ। तो इस तरह की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, प्रभुदयाल इसमें बैठते हैं। तो India की तरफ से एक इमरजेंसी पासपोर्ट रहीन के नाम के लिए इशू हो जाता है। अब यहाँ से आईएसआई क्योंकि कुछ कर नहीं सकती, क्योंकि इमरजेंसी पासपोर्ट है प्रॉपर सेफ्टी में, अब वो रहीन वहाँ से आ रही है दुबई से। लेकिन रहीन अब जब पहुँचती है दुबई एयरपोर्ट, चेक इन करने वाली होती है, तो वहाँ पे दुबई इमिग्रेशन अथॉरिटी उसको मना कर देती है कि भाई आप नहीं जा सकती, क्योंकि जब ये ब्लास्ट हुए थे तो उस समय कुछ मेमन फैमिली के लोगों के नाम पर, टाइगर मेमन, Yakub Memon, रहीन, इनके नाम पर फ्रांस में इंटरपोल के रेड कॉर्नर नोटिस इशू हो गए थे। अब यही रेड कॉर्नर नोटिस वहाँ पे रहीन के जब उसका फोटोग्राफिक एविडेंस हुआ तो वहाँ पे दिखाई दे रहा था। तो प्रभुदयाल वहाँ पे पर्सनली खुद जाते हैं, वो बोलते हैं कि आप क्यों रोक रहे हैं इनको, क्या दिक्कत है? तो वहाँ पे बताया जाता है कि भाई हम इनको डिटेन भी कर सकते हैं। दुबई के जो अथॉरिटी थी वो कहती है हम इनको डिटेन कर सकते हैं, इनके नाम पर रेड कॉर्नर नोटिस है। तो वो कहते हैं कि नहीं मैं इसमें इन्वॉल्व हूँ और भारत की सरकार इसमें इन्वॉल्व है, आप इनको डिटेन तो अभी नहीं कर सकते। तो प्रभुदयाल ने यहाँ पे रॉ को कॉल किया और बताया कि भाई इसमें आपको सीबीआई की मदद लेनी पड़ेगी, क्योंकि सीबीआई भारत में ऐसी एजेंसी है जो लाइसेंस्ड है इंटरपोल के साथ में, इंटरपोल के साथ में वो काम करती है। तो बोला गया कि कंप्यूटर पे से जो ये दिख रहा है रेड कॉर्नर नोटिस उसको हटाना है, कैसे हटाया जाए? तो सीबीआई से बात की गई। सीबीआई ने अपने जो अधिकारी थे उस समय इंटरपोल में पोस्टेड आईपीएस रवि शर्मा, उनसे बात की। उन्हें ऑफिशियल एक लेटर भेजा गया गवर्नमेंट ऑफ India के द्वारा, उन्होंने उस पर साइन किए, वो लेटर वापस आया।
और जल्दी से जल्दी ये पूरा काम किया गया। ये लोग, क्योंकि प्रभु दयाल और जो रहीन थी वो एयरपोर्ट पे थे दुबई में। उसके बाद रॉ ने बताया कि भाई ये जो रेड कॉर्नर नोटिस है वो हट चुका है, आप एक बार वहाँ पे दुबई इमिग्रेशन अथॉरिटी में बोलिए कि सिस्टम को रिफ्रेश किया जाए। प्रभु दयाल ने वहाँ पे दुबई में बताया कि भाई सिस्टम रिफ्रेश कर लीजिए। वहाँ पे आलम यह था कि पूरी दुबई इमिग्रेशन अथॉरिटी जितने लोग वहाँ पे थे वो सब लोग एकदम शॉक्ड हो गए। किस तरह से एक इंसान के ऊपर जो रेड कॉर्नर नोटिस इंटरपोल का दिख रहा है वो चंद मिनटों में गायब हो गया। 4 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे का दिन था। रहीन को भारत वापस लाया जाता है। सीबीआई रॉ उसको अपनी कस्टडी में लेती है। केस इन्वेस्टिगेट हुआ, आगे कई सालों तक ये केस चला। बाद में 30 जुलाई 2015 को इस पूरे ब्लास्ट में, इस केस में Yakub Memon को फांसी दी जाती है। और ये जो बाकी फैमिली मेंबर्स थे, रहीन, हनीफा मेमन, सुलेमान मेमन, इन सबको एक्विट किया जाता है, इनके चार्जेस हटाए जाते हैं और इनको छोड़ दिया जाता है। लेकिन Yakub Memon को इसमें फांसी हो गई। करीबन और 200 लोगों के खिलाफ टाडा का केस भी इसमें रजिस्टर हुआ था, टेररिस्ट एंड डिस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज़ का। तो ये सब चीज़ें होती हैं। लेकिन आप ये देखिए कि जो मेन आरोपी था इसका, इस पूरे बॉम्ब ब्लास्ट का, टाइगर मेमन, जो अपनी फैमिली को छोड़ के अकेले भेज दिया उसने, वो अकेला वहाँ पाकिस्तान में रह गया, वो आज भी पाकिस्तान में है। तो वो एक जो आरोपी है वो इस पूरे केस में बच जाता है। तो ये थी कहानी इस ऑपरेशन की, operation delhi darbaar, जिसको इतने चैलेंजेस के बाद भी हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने सक्सेसफुली कंप्लीट किया। तो उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा, ये वीडियो पसंद आया होगा। आपके लिए ऐसे और भी एपिसोड्स हम लेके आते रहेंगे। आपके कमेंट्स में लगातार पढ़ता हूँ और जितने आप टॉपिक्स बता रहे हैं उन सब पे वीडियोस बनाए जाएंगे। बाकी हम आपके लिए और वीडियोस लेके आते ही रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।